आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि dak pay की मदद से और क्यूआर कोड की मदद से कैसे पैसा भेजा जाता है Paytm में, और ये भी मैं आपको बताने वाला हूं कि Paytm से कैसे भेजा जाता है dak pay में। तो सबसे पहले आइए जान लेते हैं कि कैसे dak pay एप्लीकेशन से Paytm में पैसा भेजा जाता है, वो भी क्यूआर कोड की मदद से। तो सबसे पहले dak pay एप्लीकेशन को ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद आपको कुछ यहाँ पे इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आप चाहें तो फिंगरप्रिंट से भी लॉगिन कर सकते हैं और पासवर्ड से भी लॉगिन कर सकते हैं। तो नीचे में देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन है स्कैन एंड पे का, तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद अलाउ वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप जो है क्यूआर कोड स्कैन करेंगे, उसके बाद यहाँ पे ओके कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे देखिए आपका आ जाएगा UPI आईडी। उसके बाद यहाँ पे how much, आप कितना रुपया पैसा ट्रांसफ़र करना चाहते हैं वो यहाँ पे। उसके बाद रिमार्क में आप कुछ भी दे सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे कन्फर्म पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद कन्फर्म पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको इंटर UPI पिन पूछा जाएगा। तो चलिए हम यहाँ पे इंटर UPI पिन डाल देते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं your transaction has been complete successful. तो इसी तरीके से आप जो है पैसा को भेज सकते हैं Paytm में। तो चलिए मैं आपको Paytm एप्लीकेशन ओपन करके दिखाता हूँ। आप यहाँ देख सकते हैं कि मेरा जो है बैलेंस आ चुका है। आप यहाँ पे देख सकते हैं आज 24 दिसंबर है, आठ बज के उनतीस मिनट ए एम पे दो रुपया यहाँ पे आ गया है। तो अब चलिए हम आपको बताते हैं कि कैसे Paytm से जो है dak pay में मनी ट्रांसफ़र किया जाता है। तो चलिए हम यहाँ पे Paytm को ओपन कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पे हम जो है स्कैन एंड क्यूआर कोड का एक ऑप्शन आपको मिलेगा स्कैन एंड पे का, तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। तो क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप dak pay का क्यूआर कोड यहाँ पे स्कैन करेंगे, जैसा कि हम स्कैन कर चुके हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको जो भी जितना भी पेमेंट पैसा भेजना है वो आप यहाँ पे अमाउंट डालेंगे। उसके बाद पे पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद अलाउ पर कर देंगे। उसके बाद आपको UPI पिन पूछा जाएगा, तो UPI पिन यहाँ पे आप दे सकते हैं। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरा जो है पैसा सक्सेसफुल हो चुका है, यानी कि ये मेरे dak pay अकाउंट में चला गया, यानी कि इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के अकाउंट में ये पैसा चला गया। तो आप यहाँ पे किसी भी क्यूआर कोड की मदद से पैसा भेजते हैं जिस भी व्यक्ति को, तो उसका डायरेक्ट अकाउंट में चला जाता है। तो चलिए इसका भी मैं आपको प्रूफ दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का हम एप्लीकेशन ओपन कर चुके हैं। तो उसके बाद ओपन करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं व्यू स्टेटमेंट पे हम क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे देखिए व्यू लेटेस्ट टेन ट्रांजैक्शन यहाँ पे हमको दिखा दिया जाएगा। एक देखिए एक रुपया, उसके बाद चौबीस दिसंबर है, उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो आप इसी तरीके से जो है पैसा को भेज सकते हैं बहुत ही आसानी तरीके से क्यूआर कोड की मदद से। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कर दीजिएगा। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बगल में जो बेल आइकन है उसे भी आप दबा दीजिए ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलता रहेगा। अगर आपके मन में इस वीडियो के रिगार्डिंग कोई भी सवाल या सुझाव है तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में भी बता सकते हैं और इंस्टाग्राम पे भी बता सकते हैं। और अगर आपके मन में कोई टॉपिक चल रहा है उस पर भी आप चाहते हैं कि वीडियो बनाए जाए तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। तो फिर मिलेंगे किसी एक और नए शानदार वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।